हाउ तू फिल एज चेक तो हम प्रवाइड करते हैं वेब डेवलोपिंग डिजाइनिंग सर्विसेज हमारे टीम से वेब साइट बनाने पर आपको मिलेगा फास्ट और क्वालिटी सर्विसेज 24 इंटो 7 सपोर्ट एटसंस एप्रूबल वेब साइट दिये गई डिटेल्स पर कंटिक करें और आज ही अपना वेब साइट बनवाए तो दोस्तो जैसे कि आप स्क्रीम पर देख पा रहे हो यहाँ पर चेक है तो सबसे पहले तो आपको चेक पर क्या करना होता है आपको यहाँ पर डेट बढ़ना होगा ठीक है जैसे कि यहाँ पर मैंने डेट बढ़ना है 05-06-2018 यानि कि 05 हो गया डेट 06 हो गया मन्त और 2018 हो गया येर ठीक है और दोस्तो यह जो है आप यहाँ पर डेट जो देती हो यह डेट से लेकर तीन मैने तक जो है आपका चेक जो है वो वेलिट रहता है यदि तीन मैने होने के बाद भी ये चेक के जरी से पैसे विड्रो नहीं किया जाता है तो ये चेक जो है वो इन्वैलिट हो जाएगा तीन मैने के बाद ये चेक जो है कोई भी काम में उपियोक नहीं होगा ठीक है तो यहाँ पे डेट देने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है आपको simply यहाँ पे आप जैसे की नाम देख सकते हो यहाँ पे जो आपको नाम दिखाए दे रहा है राच कपूर ध्यान रही कि दोस्तों यहाँ पे जो पे दिखाए दे रहा है पेके ठेक यहाँ पे बिल्कुल भी गेप ना छोरके आपको राज कपूर उस बंदे का नाम लिखना है यहाँ पे जिसको आप पेसे देना चाहते है ठीक है तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे थोरा भी जगे नहीं चोरणा है और प्लास नाम खतम होने के साथ साथ यहाँ पे आपको पुरा देश लगा देना है ताकि यह चेक जो है बिल्कुल भी मोटिफाई ना हो और उसी बंदे को पोंच पाए जिस बंदे को आप चेक देना च तो इस बाद दुस्तों आपको क्या करना ही? यहाँ पर आपको इमाउं डालना है यहाँ आप देख सकती हो जैसी आप यहाँ पर रूपीज देखती हो उसके बिल्कुल सामने में ही जो है डिजिट आप लिखना स्राट कर दिजे और यहाँ पर बिल्कुल भी गेप मद छो ताकि लोग और 108 ना कर पाएं ठीक है तो दोस्तों फाइनली आपको क्या करना है यहाँ पर यहाँ पर आपको signature करना है अपना वही signature करना है जो आपका bank में register है आपने जब bank खाते खुलवाया था उस वक जो आपने signature दिया था वही signature आपको यहाँ पर करना है यहाँ पर आपको line खीज देना है इसे cut कर देना है ताकि जिसको आप check दे रहे हो वही बंदा जाके bank से पैसे निकाल पाएगा यह दिया आप इसे cut नहीं करेंगे तो उसके बिहाफ में भी कोई दूसरा बंदा भी जाके पैसे निकाल सकता है ठीक है और दोस्तों यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पर मैंने ACPAY दिया है तो ACPAY यहाँ पर देने का मतलब यह होता है कि यह जो आपने check जिसको दिया है यह जो है check जो है दोस्तों यह cash withdraw करने ही पाएगा यह बंदा ठीक है इसे सिर्फ अपना account में ही वो transfer कर पाएगा तो दोस्तों यह आप च जैसे दिया है ठीक है तो दोस्तों सिंपल सा है सिर्फ इतना ही आपको formality जो है यह पुरा करना है check के अंदर उसके बाद जो है आपका check valid बन जाएगा तो दोस्तों मुझे पुरा उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आये तो एक like जरूर कीजेगा चैनल को subscribe कीजेगा मिलते अगले वीडियो में अभी के लिए इतना है till then bye bye take care